तो हे एवरीवन, ये वाली वीडियो मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझसे बोला था बनाने के लिए। तो आज का टॉपिक जो हमारा है वो है डिज़ाइन। तो पहले डिज़ाइन को जान लेते हैं कि डिज़ाइन कहते किसे हैं। किसी भी नमूने को बार बार दोहराने से जो आकृति उभर कर हमारे सामने आती है उसको हम बोलते हैं डिज़ाइन। तो उसके बाद हमारी बात आती है कि डिज़ाइन के भेद कितने होते हैं। तो जो डिज़ाइन के भेद हैं वो क्लास के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा होते रहते हैं, पर जो मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं वो मैं आपको बताती हूँ कि जो सबसे इम्पोर्टेंट डिज़ाइन के जो भेद वो कौन-कौन से हैं। तो हमारा है प्राकृतिक डिज़ाइन, बनावटी डिज़ाइन, सूक्ष्म डिज़ाइन, ज्योमेट्रिकल डिज़ाइन और सजावटी डिज़ाइन। अब बात आती है कि जो प्राकृतिक डिज़ाइन है, प्राकृतिक डिज़ाइन किसे कहते हैं। तो सबसे पहले हम प्राकृतिक डिज़ाइन की डेफिनेशन जान लेते हैं। तो प्राकृतिक डिज़ाइन जो है वो कौन से होते हैं और फूल पत्तियों और कलियों या अन्य प्राकृतिक वस्तुओं के संयोजन से बने हुए जो डिज़ाइन होते हैं, यहाँ पे आलेखन डिज़ाइन को ही बोला गया है, को हम बोलेंगे प्राकृतिक डिज़ाइन। और इन सब डिज़ाइंस के जो एग्जाम्पल्स हैं वो मैं अगली वीडियो में आपको बताऊंगी, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी तो। अगला हमारा आता है बनावटी डिज़ाइन। तो अब हम जानेंगे कि बनावटी डिज़ाइन किसे कहते हैं। ऐसे आलेखन जो वास्तविकता को ध्यान में न रखते हुए वस्तु को अधिक से अधिक सुंदर बनाने के लिए बनाए जाते हैं, उनको हम बोलते हैं बनावटी डिज़ाइन। और बनावटी डिज़ाइन को हम आलंकारिक डिज़ाइन भी बोलते हैं। तो कंफ्यूज मत होइएगा, बनावटी डिज़ाइन को ही आलंकारिक डिज़ाइन कहते हैं, ठीक है। उसके बाद जो हमारा तीसरा डिज़ाइन आता है वो है हमारा सूक्ष्म डिज़ाइन। तो अब हम जानेंगे कि सूक्ष्म डिज़ाइन किसे कहते हैं। प्राकृतिक डिज़ाइन, ज्यामितीय डिज़ाइन और जो आलंकारिक डिज़ाइन है उन सबको मिलाने से, यानी कि उनके सम्मिश्रण से बने हुए डिज़ाइन को हम बोलते हैं सूक्ष्म डिज़ाइन। और सूक्ष्म डिज़ाइन को इसलिए बोला जाता है क्योंकि ये वाले जो डिज़ाइन हो, होते हैं वो बनावट में काफ़ी बारीक होते हैं। उसके बाद हमारे आते हैं ज्यामितीय डिज़ाइन। तो अब हम ज्यामितीय डिज़ाइन के बारे में जान लेते हैं कि ज्यामितीय डिज़ाइन किसे कहते हैं। ऐसा आलेखन जो ज्यामितीय आकृतियों के संयोजन से बनते हैं उसे हम बोलते हैं ज्यामितीय डिज़ाइन। इसको बनाने के लिए ज्यामितीय सॉरी ज्यामितीय यंत्रों का सहारा लिया जाता है। ज्यामितीय यंत्र यानी कि पेंसिल, स्केल, प्रकार इत्यादि जो भी हमारी ज्योमेट्री से रिलेटेड होते हैं उन सब का उपयोग करके हम जो ज्यामितीय डिज़ाइन वो बनाते हैं। अब आते हैं हमारे सजावटी डिजाइन। जिन डिजाइनों का निर्माण करके उसकी आलेखन इकाइयों की पुनरावृत्ति नहीं की जाती है, बल्कि विभिन्न हिसाब से विभाजित करके सजा दिया जाता है, तो उसको हम बोलेंगे यहाँ पे सजावटी डिजाइन। और जैसा कि मैंने बोला, मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगी इन सब के उदाहरण के ये कैसे दिखते हैं और कैसे लगते हैं। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसी ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस मैं आप सभी के लिए लेकर आती रहती हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।